Hi guys, thank you for watching my YouTube channel. और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि विंडो 11 पेन लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल करते हैं और विंडो 11 जो कि अभी आपने अपने सिस्टम और लैपटॉप में इंस्टॉल भी नहीं किया होगा जहाँ तक। और जैसे आप देख सकते हैं मेरे लैपटॉप में विंडो 10 डला हुआ है अभी ऑलरेडी, जो कि इसका ऑपरेटिंग सिस्टम है। और जो विंडो 11 अभी आया हुआ है वो उसको कैसे इंस्टॉल करते हैं एक लैपटॉप के अंदर में। जैसे कि आप देख रहे हैं ये पेन ड्राइव है, इस पेन ड्राइव में मैंने विंडो 11 को बूटेबल बना रखा है, जिसके थ्रू मैं इस लैपटॉप में विंडो 11 को इंस्टॉल करूँगा। और आप देख सकते हैं मैं इस पेन ड्राइव को इस लैपटॉप में प्लग इन कर रहा हूँ। जैसे ही मैं इसको प्लग इन करूँगा सामने आपको एक जो ड्राइव है वो पॉपअप दिख जाएगा। और मैं इस ड्राइव को जाके चेक करूँगा कि इसमें प्रॉपर जो विंडो 11 है बूटेबल बनी है कि नहीं। और आप देख सकते हैं इस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन करके भी, जैसे कि मैं ये ओपन किया और मैंने देखा कि इसमें सब चीज़ें ठीक से हैं। और मैं अब इसको सबसे पहले लैपटॉप को रीस्टार्ट करूँगा। रीस्टार्ट, अब देख रहे हैं मैं रीस्टार्ट करने जा रहा हूँ। और अभी विंडो 10 डला हुआ था, मैं इसको 11 में कन्वर्ट करूँगा और ये रीस्टार्ट होगा। और रीस्टार्ट होने के बाद में ये लेनोवो का लैपटॉप है थिंकपैड, तो मेरे को इसमें एफ ट्वेल्व का बटन मल्टीपल टाइम प्रेस करना होगा ताकि इसको बूट मेन्यू पे जा सकूँ मैं। और अब देख सकते हैं यहाँ पे बूट मेन्यू अभी ये जो स्टार्ट हो रहा है। बूट मेन्यू सेलेक्ट करने के बाद में हम पेन ड्राइव से इसने ऑटो बूट ले लिया है। और यहाँ पे नेक्स्ट का जो भी जो लैंग्वेज है वो सेलेक्ट करके हम नेक्स्ट करेंगे। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे कि मैंने इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर दिया है। इंस्टॉल नाउ ये धीरे धीरे सेटअप मोड में जाएगा। और यहाँ पे की नहीं है हमारे पास में, तो हम I don't have key access right now something उस पर क्लिक करेंगे और इसको नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद जो भी हमें विंडो 11 का जो वर्जन हमें चाहिए होगा इंस्टॉल करना होगा, जैसे कि मेरे को जो वर्जन इंस्टॉल कर रहा हूँ मैं विंडो 11 Pro इंस्टॉल कर रहा हूँ 64 बिट, उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते और भी वर्जन है उसके नीचे, अलग अलग वर्जन के अलग अलग फीचर्स हैं। तो मैं जो कर रहा हूँ विंडो 11 Pro कर रहा हूँ, तो यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। सेलेक्ट करने के बाद में ये नेक्स्ट अब देख सकते हैं यहाँ पे एक टर्म्स एंड कंडीशंस एग्री करने का आएगा, उसको एक्सेप्ट करने के बाद नेक्स्ट करेंगे और कस्टम पे जाएंगे। कस्टम पे जाके जो उसकी सी ड्राइव है उसको पहले फॉर्मेट करेंगे। फॉर्मेट ताकि वो जो विंडो 10 डला हुआ था वो कम्प्लीटली डिलीट हो जाए और उस हार्ड ड्राइव में से हट जाए। जैसे कि मैंने फॉर्मेट कर दिया उसको सेलेक्ट, और उसके बाद उसके बाद सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट के टैब को क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉलेशन पार्ट स्टार्ट हो चुका है। Copy window file, getting file ready to installation 0%। इसी तरीके से ये इंस्टॉलेशन जो है 100% पर टच करेगा जाके। और इंस्टॉलेशन के बाद में फिर इंस्टॉलेशन अब इसका जो जो अपडेट्स हैं वो भी इसमें इंस्टॉल होंगे और जो ही जो भी इसके अंदर फीचर है वो इंस्टॉल होंगे। और देखिए रीस्टार्ट हो चुका है। रीस्टार्ट मैंने पेन ड्राइव को निकाल दूंगा इस लैपटॉप से ताकि ये हार्ड ड्राइव से इसको बूट ले लें। आप देख सकते हैं मैंने जो पेन ड्राइव लगा रखी थी मैंने उससे इंस्टॉल करके निकाल दिया है और इसमें इस लेनोवो के लैपटॉप में विंडो 11 इंस्टॉल हो चुका है और ये रेडी मोड पे जा रहा है अभी और गेटिंग रेडी। ये आप देख सकते हैं इसका किस तरह कितना क्लासिक यूआई फीचर दिया हुआ है विंडो 11 का। जल्द से जल्द आप भी डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें। और यहाँ पे जो भी आपकी कंट्री की लैंग्वेज को सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करके आप येस पे क्लिक करेंगे। और इसका यूआई देख सकते हैं बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही ऑसम है और लुकिंग वाइज वेरी नाइस। और यहाँ पे जो इसकी कीज़ हैं लैंग्वेज वो हम यूएस को सेलेक्ट करेंगे। यूएस सेलेक्ट करने के बाद हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद में फिर ये वाईफाई का सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, जो भी आपके वाईफाई आपके आप जो यूज़ कर रहे होंगे लाइक हॉटस्पॉट एंड वाईफाई। तो जैसे मुझे अभी कोई वाईफाई मैं यूज़ नहीं कर रहा तो मैं उस पर I don't have right now configure wifi करूँगा और कंटिन्यू टू लिमिटेड सेटअप करूँगा। जैसे इस पर क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद में फिर ये सेटअप होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो आपका प्रोफाइल होगा, जो भी आपको प्रोफाइल बनाना है, लैपटॉप का नाम यानी कि जैसे मैंने एडमिन डाला हुआ है, और पासवर्ड जो भी आप अपने तरीके से सेट कर सकते हैं उस पासवर्ड को सेट करेंगे। यहाँ पे रिकन्फर्म पासवर्ड करेंगे और देन अगेन नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे कुछ विंडोज़ की बेसिक सिक्योरिटी क्वेश्चंस हैं जो आपको फॉलो करने होंगे, इट्स मैंडेट। जब आप पासवर्ड भूल जाएंगे या कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो आप इसी क्वेश्चंस के आंसर को एंटर करते हुए आपको हेल्प मिलेगी। जैसे कि तीन क्वेश्चंस हैं, मैंने नॉर्मल इसमें जस्ट टेक्स्ट टेक्स्ट डाला हुआ है। आप जो भी अपने ओन के हिसाब से क्वेश्चन चूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको सूटेबल रहे उसका आंसर आप इसमें नोट कर सकते हैं आपके रिमाइंडर के लिए। जैसे मैंने तीनों क्वेश्चन को सेलेक्ट कर दिया और यहाँ से मैं नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद में फिर ये, ये जो उसका, और उसके बाद जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन, डिवाइस एलोकेशन, लोकेशन, जो भी बेसिक विंडोज़ के फीचर है उन सबको मैं यहाँ पे एक्सेप्ट कर दूँगा और अलाउ कर दूँगा। यहाँ पे मैंने अप्लाई कर दिया है। अप्लाई करने के बाद जस्ट इसकी जो बेसिक कॉन्फ़िगरेशन यूआई फीचर है वो सारा का सारा डन हो चुका है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज भी आ रहा है गेटिंग थिंग्स रेडी, और ये धीरे धीरे स्टार्ट होना स्टार्ट होगा। जो भी हमने कॉन्फ़िगर किया है उसको ये उस एक सिंगल प्रोफाइल में कॉन्फ़िगर करके इसको सामने लेके आएगा। अब ये स्टार्ट हो रहा है धीरे धीरे। अब देख सकते हैं ये स्टार्ट होगा। स्टार्ट होने के बाद में ये डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। ये देख सकते हैं कितना ऑसम इसका जो डेस्कटॉप का फीचर है, यूआई है। और जो आप देख सकते हैं जो उसका मेन्यू बार था, टास्क बार, वो भी सेंटर में आ चुका है।
और इसमें विंडो का जो टैब होता है, वो जो सर्च बार होता है हमारा लेफ़्ट हैंड डाउन कॉर्नर में होता है, जो कि अब मिडिल डाउन मिडिल पॉइंट पे आ चुका है। और देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका यूआई से आपको पता चल जाएगा ये विंडो 11 है। और कंफर्मेशन के लिए हम दिस पीसी पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी में जाएंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आपका इसमें इंस्टॉल होगा वो आपको शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसमें विंडो स्पेसिफिकेशन में जाके एडिशन में विंडो 11 Pro आपको दिखाई दे रहा है, जो कि इस लैपटॉप मैंने इंस्टॉल कर दिया है। जल्द से जल्द आप भी इंस्टॉल करें और विंडो 11 का काफ़ी अच्छा फीचर है और काफ़ी अच्छे यूआई है, तो आपको भी अच्छा लगेगा इंस्टॉल करके। Thank you for watching my YouTube channel.